दोस्तों नमस्कार, अब समय आ गया है उन प्रश्नों के उत्तर देने का जो प्रश्न व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर चल रहे थे। उन प्रश्नों में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न कुछ इस तरह से थे, क्या इंदिरा गांधी का क्या रिश्ता था, नेहरू का क्या रिश्ता था, yasser arafat एक आतंकवादी था या नहीं था। उन सब सवालों के जवाब मैं यहां दूंगा और यह भी जवाब दूंगा कि नोबेल पुरस्कार किसने दिया और नोबेल पुरस्कार क्या था, या वो किसी के दबाव में दिया जा सकता था, या फिर पाकिस्तान के मामले में yasser arafat का रुख क्या था। इसी तरह के कुछ सवाल धुंधले धुंधले से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर इस तरह से चलाए जा रहे हैं जिस तरह से कश्मीर में प्लॉट दिलाने की कस्में भारतीय जनता पार्टी के नेता खा रहे थे। कुछ इसी तरह का एक भ्रामक प्रचार चलाया जा रहा है। एक तरफ जहां कोरोना से मौतों का सिलसिला जारी है, वहां भक्तों ने लोगों का दिमाग भ्रमित करने के लिए इजराइल के yasser arafat को आतंकवादी साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। चलिए सवालों के जवाब शुरू किए जाएं। ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए दोस्तों, मैं सीमाओं में और आबादी के हिसाब से कुछ भी गणनाएं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। बहुत सीधे से सिंपल शब्दों में बताऊंगा। ये एक मैं यहाँ नक्शा डाल रहा हूं, ये नक्शा है 1928 से लेकर के अब तक का। ये जो हरी हरी स्टेट आपको दिखाई दे रही है, ये हरी स्टेट जो है पूरी की पूरी पैलेस्टीन की है, फिलिस्तीन की है, और इजराइल थोड़े से सफ़ेद रंग में आपको दिखाई देगा। मैं आपको दिखा देता हूं इसका पूरा वो हरी पट्टी जो है पैलेस्टीन की दिखाई देगी आपको, और सफ़ेद सफ़ेद जो धब्बे हैं वो 1947 में दिखाई देंगे इजराइल के, यानी कि जो सफ़ेद धब्बे हैं वो इजराइल कितना था ये बताता है। फिर 1947 में यूनाइटेड नेशन एक प्लान लेके आता है जिसमें इजराइल को कई इलाके सौंप दिए जाते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा क्षेत्रफल इजराइल का बढ़ जाता है। तब तक फ्रांस के लोग और अंग्रेज़ और अमेरिका से लोग यहाँ पर बसने के लिए आ चुके थे, क्योंकि इजराइल एक ऐसी यहूदी बस्ती थी जहां पर सबको चांस दिया गया, इसलिए एनक्रोचमेंट किया गया। बहुत सारी ज़मीन जो थी फिलिस्तीन की ले ली गई। उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ सड़सठ में एनक्रोचमेंट बढ़ता रहा, बढ़ता रहा और फिलिस्तीन के लोगों में गुस्सा बढ़ता रहा। 1928 में पैदा हुए yasser arafat ने कभी नहीं सोचा होगा कि उन्हें अपने मुल्क की रक्षा के लिए बंदूक उठानी पड़ेगी या गोरिल्ला युद्ध करना पड़ेगा। हर देश में आज़ादी के लिए अलग-अलग तरह के फार्मूले, अलग-अलग तरह से फ्रीडम फाइटर करते रहे हैं। हमारे यहाँ महात्मा गांधी ने अहिंसा का नारा दिया था तो सुभाष चंद्र बोस ने, याद कीजिए, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक उसी रास्ते पर चल पड़ा था yasser arafat. yasser arafat जिसको आप आज आतंकवादी कहा जा रहा है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज पर, उसने एक गोरिल्ला युद्ध प्लान किया इजराइल के खिलाफ और वो लड़ता रहा जब तक कि उसको कामयाबी नहीं मिल गई, जब तक कि उसको पीएलए में एक राष्ट्राध्यक्ष के रूप में स्वीकार नहीं कर लिया गया।
ये आरोप हालांकि सही है कि उसने कई विमानों का अपहरण किया, लेकिन अपनी मांग मंगवाने के लिए, ना कि लोगों की हत्या की। वो चरमपंथी थे, राष्ट्रवाद की, इस्लामिक राष्ट्रवाद की चरमपंथ की धरती पर उगा हुआ वो पेड़ थे जो अपने देश की जमीन इजराइल से वापस लेना चाहता था। अब दोस्तों का सवाल है, काफ़ी सारे सवाल हैं, उनके आंसर देना बहुत जरूरी है। ये तो आपने समझ लिया कि एनक्रोचमेंट हुआ, ये थी सबसे बड़ी वजह। अब ये कहा जाता है कि फ़िलिस्तीन को सबसे पहले मान्यता देने वाला देश कौन था। मैं आपको ये यहाँ जानकारी दे दूं कि फ़िलिस्तीन को सबसे पहले मान्यता देने वाला था संयुक्त राष्ट्र संघ। अमेरिका या भारत या कोई देश नहीं, संयुक्त राष्ट्र संघ ने इनको सबसे पहले 1968 में मान्यता दी थी। इसके दस्तावेज आपको गूगल करेंगे तो मिल जाएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, गूगल पर किया गया एक अध्ययन कह रहा है yasser arafat के बारे में। 2004 में इनकी मृत्यु हो गई थी। उन्होंने अपना एक बड़ा संगठन बनाया था 1964 में, फ़िलिस्तीनी मुक्ति संगठन, जिसके वो मुखिया थे। उनका लक्ष्य था कि फ़िलिस्तीनियों के अधिकारों को हासिल करना। 1974 में संयुक्त राष्ट्र में उनका एक भाषण हुआ था और उन्होंने उसमें शांति की अपील की थी। उन्होंने कहा था कि आज मैं अपने हाथ में एक शांति की प्रतीक जैतून की दाल डाल और एक हाथ में स्वतंत्रता सेनानी की बंदूक लाया हूं, मेरे हाथों से जैतून की डाल गिरने मत देना, मुझे बंदूक चलाने की ज़रूरत महसूस ना हो। ये 1974 में संयुक्त राष्ट्र संघ में दिया गया भाषण था। अगर कोई आतंकवादी थे या आतंकवादी थे और 103 देशों की पुलिस उनको ढूंढ रही थी, तब उनको संयुक्त राष्ट्र संघ ने क्यों बुलाया? इस पर भी थोड़ा सा भक्तों को विचार करना होगा। 1975 में, सॉरी 1968 में, 1975 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने उनको मान्यता दे दी। एक साल बाद अमेरिका ने उनको स्वीकार कर लिया। अरब इसराइल शांति प्रक्रिया की बहाली की गई। 1982 में बेरूत में जरूर लड़ाई हुई और ये सारी चीज़ें होती रहीं, लेकिन वो पूरा इतिहास तो आपने पूछा नहीं है। मैं केवल उन्हीं सवालों का जवाब दूंगा जिन सवालों के मुद्दे आपने उठाए, क्योंकि video फिर लंबा होता चला जाएगा। इंदिरा गांधी ने मुस्लिम तुष्टिकरण के लिए सबसे पहले फिलिस्तीन को मान्यता दी, ये बिल्कुल गलत है। नेहरू शांति पुरस्कार राजीव गांधी ने इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय शांति पुरस्कार, ये तो खैर बाद में दिया गया। मैं यहाँ कुछ भक्तों की जानकारी के लिए बता दूं कि उनको नोबेल प्राइज से नवाजा गया था। किनको? yasser arafat साहब को। ये शायद बहुत से लोगों को नहीं पता होगा और मेरे ख्याल से भक्तों को तो बिल्कुल पता नहीं होगा, क्योंकि उनकी यूनिवर्सिटी ऐसी है कि यूनिवर्सिटी में काबिल प्रोफेसर नहीं है, ऐसे प्रोफेसर हैं जो अफवाहों को जन्म देते हैं। उनको नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया और नोबेल पुरस्कार उनको दिया गया उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चौरानवे में उनको नोबेल प्राइज दिया गया। तो नोबेल प्राइज किसके द्वारा दिया जाता है, किसके नाम पर है नोबेल प्राइज? नोबेल प्राइज एक वैज्ञानिक थे अल्फा अल्फ्रेड, उनके नाम पर यह दिया जाता है, स्वीडन के द्वारा दिया जाता है नोबेल प्राइज। अब जहां तक राजीव गांधी के पुरस्कार की बात है तो ये जितनी भी बातें कर रहे हैं क्यों दिए गए, किस हालत में दिए गए, केवल शांति की भूमिका के लिए उनको ये पुरस्कार दिए गए, क्योंकि उन्होंने बंदूक छोड़ जैतून की डाल को अपने हाथ में उठा लिया था, जो गांधी के मूल्यों से प्रेरित थी।
अब सवाल ये उठता है कि yasser arafat ने कश्मीर के मामले में खुलकर पाकिस्तान का साथ दिया। ऐसे बहुत से सबूत पड़े हैं भक्तों, मैं बताना चाहूंगा आपको कि yasser arafat ने कभी भी पाकिस्तान का साथ नहीं दिया। ये शिकायत हमेशा रही पाकिस्तान की। मैं कुछ हेडलाइन पढ़ के सुनाना चाहूंगा। Arafat did not support Kashmir, Gilani newspaper Dawn में लिखते हैं। ज़्यादा पुराना नहीं है, 12 नवंबर 2004 का ये अखबार है। Arafat for Kashmir solution with Shimla pact. Arafat जो थे शिमला सॉल्यूशन के तहत, जो इंदिरा गांधी जी ने शिमला समझौता किया था, उसके तहत समाधान कश्मीर का चाहते थे। क्या बुरा था, इंदिरा जी भी यही चाहती थी। अब ये आरोप कि इंदिरा गांधी जी और गांधी परिवार के साथ उनकी करीबियां थी, हाँ ये मैं बिल्कुल सही बताऊंगा कि करीबियां थी। करीबियां क्यों थी कि यही वो एक कड़ी थी जिसने जैतून की डाल yasser arafat के हाथों में थमा दी थी। शायद हमारे भक्तों के हाथों में कोई जैतून की डाल या तुलसी की डाल नहीं थमा सकता, उनके हाथों में तो कोई अर्थी की लकड़ी भी नहीं आ सकती। उनके जो भक्त हैं उनके हाथों में केवल एक बंदूक आ सकती है, एक रिवाल्वर आ सकती है जो महात्मा गांधी के सीने में 3 गोलियां मार सकती है। वो शायद आतंकवादी नहीं है। yasser arafat को आतंकवादी कहकर के बदनाम किया जाता है। yasser arafat इंदिरा जी के साथ काफ़ी ज़्यादा संबंध, संबंध थे। इजराइल उनके निशाने पर रहा और yasser arafat उनका लोकप्रिय नाम था। फ़लस्तीन नेता, उनको फ़लस्तीन मुक्ति संगठन के अध्यक्ष भी थे और इंदिरा जी को वो अपनी बड़ी बहन की तरह मानते थे। ये उनके बारे में लिखा हुआ है और उनको हमेशा उन्होंने बड़ी बहन का दर्जा दिया। संयुक्त राष्ट्र ने भी उनको शांति दूत के रूप में स्वीकार किया, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया। नेहरू गांधी परिवार के साथ उनकी करीबियां थीं। इंदिरा गांधी को बड़ी बहन मानते थे। उन्होंने भारत में 1991 के चुनाव अभियान के दौरान राजीव गांधी की हत्या की भी एक चेतावनी जारी की थी। उनके पास उनका जो एक, अ, सुनियोजित जासूस तंत्र था वो बहुत विकसित था। ये शायद आजकल के भक्तों को नहीं पता होगा। तो भक्तों, दिमाग की आपके जंग अगर खुल गई हो और आपके सवालों के जवाब मिल गए हों और आपके और सवाल हों तो comment में सवाल करना मत भूलिएगा, क्योंकि आज आपको कांटों तो खून ना होगा, आपके इरादों पर जैसे पानी पड़ गया होगा, क्योंकि आपके व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी ज्ञान की आज मैंने पूरी पोल खोल जो दी है। दोस्तों, कैसा लगा ये video? yasser arafat आतंकवादी था या फ्रीडम फाइटर, ये तो इतिहास बताता है। केवल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर कह देने भर से कोई आतंकवादी नहीं बन जाता। दोस्तों जय हिंद। दोस्तों video को शेयर करना मत भूलिएगा, comment करना मत भूलिएगा, और comment बहुत जरूरी है, comment के बिना video अधूरी है। दोस्तों नमस्कार।